हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे हम चार्ट पे आना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे चार्ट को देखें, ये जो चार्ट है आपका निफ्टी 50 का चार्ट है, 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे आप आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे गिर रहा है और यहाँ पे लगातार 1 2 3 4 रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया है, जिसमें स्ट्रेंथ ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा। और उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे आपका ज़बरदस्त एक ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया जो कि ये सारे कैंडल को इनगल्फ कर लिया है। यानी आप इस ग्रीन कैंडल को बोल सकते हैं ये क्या फॉर्मेशन किया है, ये आपका bullish engulfing candle का फॉर्मेशन किया है। अब इसके बेसिस पे अगर हम ट्रेड लेते हैं तो यहाँ पे हमें आसानी से प्रॉफिट मिल जाएगा, ठीक है। अब अगर हम सेम STRATEGY को दूसरे स्टॉक्स में अप्लाई करते हैं, जैसे अगर हम एशियन पेंट के आवरली चार्ट पे आ जाते हैं तो यहाँ पे भी क्या हुआ, ग्रीन कैंडल है और यहाँ पे भी आपका जबरदस्त bullish engulfing candlestick का फॉर्मेशन हुआ है, जहां पे बायर्स में हमें अच्छा खासा स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। और अगर हम यहाँ पे सेम STRATEGY को यूज करते हुए बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करते हैं तो यहाँ पे मेरा क्या होगा, जो स्टॉप लॉस है वो मेरा यहाँ पे हिट होगा और मुझे यहाँ पे लॉस उठाना पड़ेगा। तो मुझे यहाँ पे लॉस क्यों उठाना पड़ रहा है जबकि हम सेम STRATEGY को यूज कर रहे हैं। इसी तरह का और भी एग्जांपल मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे हम आ गए अदानी पोर्ट के 4 आवर के टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे भी मल्टीपल आपका रेड कैंडल है, उसके बाद आपका ग्रीन कैंडल फॉर्म किया है, ये भी आपका क्या फॉर्म किया है, ये भी आपका यहाँ पे bullish engulfing candlestick pattern का ही फॉर्मेशन किया है। और अगर हम इसके बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करते हैं तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो कहीं पे प्रॉफिट कहीं पे नुकसान हो रहा है। और सेम STRATEGY अगर हम कोल इंडिया में यूज करते हैं, इसके अगर हम डेली चार्ट को यूज करते हैं तो यहाँ पे भी हमें क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल आपका रेड कैंडल है, उसके बाद एक जबरदस्त ग्रीन कैंडल है जो कि टोटली इन सबको इनगल्फ कर लिया है। तो यहाँ पे भी हमारा क्या फॉर्म हुआ, bullish engulfing candlestick pattern का फॉर्मेशन हुआ। सारे जगह यही कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन यहाँ पे भी अगर हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे तो मुझे प्रॉफिट नहीं मिलेगा, मेरा यहाँ पे एसएल हिट होगा और मुझे यहाँ पे अल्टीमेटली लॉस उठाना पड़ेगा। तो सेम हम STRATEGY यूज करें, bullish engulfing candlestick pattern को यूज करते हुए ट्रेड इनिशिएट करें तो कहीं पे मुझे प्रॉफिट मिल रहा है और कहीं पे मुझे नुकसान उठाना पड़ रहा है। और जनरली आप लोगों के साथ भी ऐसा ही होता है, क्योंकि मैक्सिमम लोग इस STRATEGY को फॉलो करते हैं, इस CANDLESTICK PATTERN को फॉलो करते हैं, उन्हें कभी प्रॉफिट होता है कभी नुकसान होता है, लेकिन कभी वो एनालाइज नहीं कर पाए कि मुझे जो यहाँ पे नुकसान होता है वो क्यों हो रहा और मुझे जो यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है वो यहाँ पे प्रॉफिट मुझे क्यों मिल रहा है। तो उसी चीज़ का एनालिसिस हम इस वीडियो में करेंगे और ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे आपको bullish engulfing candlestick pattern के बेसिस पे ट्रेड लेना है और कहाँ पे आपको bullish engulfing candlestick pattern के बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना है। चलिए इसको यहाँ पे हम समझते हैं डिटेल से।
तो यहाँ पे हम वापस से निफ्टी के चार्ट पे आ गए और ये निफ्टी का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अब यहाँ पे हम सारे एग्जाम्पल को एक एक करके समझते हैं कि मुझे same pattern same strategy use करते हुए कभी लॉस क्यों हो रहा और कभी प्रॉफिट क्यों बन रहा है। सबसे पहले अगर आपको bullish engulfing candlestick pattern को फॉलो करना है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आप जाके इसके बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। पहला पॉइंट क्या है, इसका फॉर्मेशन कहाँ पे होना चाहिए, सपोर्ट लेवल के करीब होना चाहिए, तभी हम इसके बेसिस पे ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे। दूसरा पॉइंट क्या है कि हमारा जो एंट्री बनेगा वो एंट्री भी कहाँ होना चाहिए, सपोर्ट के करीब होना चाहिए। एंट्री भी अगर हमारा सपोर्ट से दूर हो रहा, सपोर्ट एट bullish engulfing आपका सपोर्ट के करीब बन गया, लेकिन ये ज़्यादा बिग bullish engulfing बन गया और मेरा जो एंट्री हो रहा वो सपोर्ट से काफ़ी दूर हो रहा, तो वो भी नहीं होना चाहिए। जो एंट्री होना चाहिए वो आपका नियर सपोर्ट ही होना चाहिए। दूसरा कंडीशन ये है। तीसरा कंडीशन यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो हम सारे ट्रेड में अप्लाई करते हैं रिस्क रिवॉर्ड, ये हमारे फेवर में होना बहुत ज़रूरी है। और ये हम जब bullish engulfing candlestick pattern को लेंगे तो इसका यूज करना बहुत जरूरी है। विदाउट इसके यूज किए हुए हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। तो बस आपको यही थ्री सिंपल पॉइंट को ध्यान में रखना। अगर आप इन पॉइंट को ध्यान में रखते हैं तो bullish engulfing candlestick pattern आपको बहुत कम नुकसान देगा। यहाँ पे आपके प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाएंगे, ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज हो जाएगा। कैसे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो फॉर्मेशन हो रहा कहाँ पे हो रहा, 17,500 आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है और पहले भी देख सकते हैं ये आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा। तो पहला पॉइंट मेरा सेटिस्फाई है, यहाँ पे सपोर्ट लेवल करीब bullish engulfing candlestick का फॉर्मेशन यहाँ पे हुआ है। और इससे पहले एक और चीज ध्यान देना है कि इससे पहले अगर आपका जो सेलर्स है वो कमजोर हो रहा है तो यहाँ पे हम इसके बेसिस पे और ज्यादा कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। अगर सेलर्स कमजोर नहीं हो रहा फिर भी bullish engulfing बन रहा तो ट्रेड करेंगे, लेकिन अगर सेलर्स कमजोर हो रहा और उसके बाद अगर आपका bullish engulfing candlestick pattern बन रहा तो यहाँ पे हम और ज्यादा एग्रेसिव तरीके से बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर हो रहा है। सबसे पहले यहाँ पे सेलर्स हावी थे, सेलर्स हावी थे, सेलर्स का मार्केट पे कंट्रोल था, लेकिन जब सपोर्ट लेवल करीब आते आते क्या हो गया, यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो यहाँ पे हमें कमजोर दिखने लग गए। और जब सेलर्स कमजोर होंगे तो क्या होगा, बायर्स मार्केट को टेक ओवर करेगा और यहाँ पे बायर्स हमें स्ट्रांग दिख रहे हैं। और बायर्स स्ट्रांग है उसका आइडिया हमें कहाँ से मिला, उसका आइडिया हमें मिला bullish engulfing candlestick pattern से। तो यहाँ पे हमें सिस्टमैटिक सारा कुछ होता हुआ दिख रहा है, सेलर्स कमजोर हुए, फिर बायर्स स्ट्रांग हुए। यहाँ पे हम बाय साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब एंट्री कहाँ पे लेना ये भी आपको ध्यान देना है, जहां पे आपका bullish engulfing candle क्लोजिंग देगा उसके बाद जो भी अगला कैंडल आपका ओपन होता है, यहाँ पे ओपन हुआ तो यहीं पे हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट यहीं पे हमारा बन जाएगा और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और प्रीवियस स्विंग हाई जो भी होगा हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। जैसे आप यहाँ पे इस लेवल को टारगेट प्राइस के रूप में रख सकते हैं, फिर आपका ये लेवल बन जाएगा, फिर आपका ये लेवल बन जाएगा। इसी तरीके से आप अपने टारगेट को एक्सटेंड करते हुए चल सकते हैं और यहाँ पे हम आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। हमने जो यहाँ पे एंट्री लिया है ये एंट्री हमारा आएगा लगभग 17,580 के करीब और यहाँ पे अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो 680 यानी 17,700 हमारा टारगेट प्राइस है और स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस मेरा 17,534 करीब है, यानी 50 पॉइंट के करीब मेरा एसएल है और 100 पॉइंट से ऊपर मेरा टारगेट प्राइस है। तो इस तरीके से जो रिस्क रिवॉर्ड है वो भी हमारे काफ़ी हद तक फेवर में ही है, यानी risk reward ratio one is to two है, यानी अगर 100 पॉइंट का मेरा एसएल बन रहा है तो 200 पॉइंट का हमारा टारगेट प्राइस भी बनता हुआ दिख जाएगा, यानी जितना रिस्क है उससे डबल हमें रिवॉर्ड मिल रहा है। मिनिमम ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होना चाहिए अगर हम इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो। और दूसरा पॉइंट की अगर हम बात करें तो एंट्री भी सपोर्ट के नज़दीक होना चाहिए, सपोर्ट से ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए। तो देख सकते हैं एंट्री भी हमें सपोर्ट से नज़दीक ही मिलता हुआ दिखा है। तो ये तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई किया तो ये bullish engulfing हमें प्रॉफिट बना के देगा अगर हम इसके बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करते हैं तो। अब हम यहाँ पे दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, एशियन पेंट्स पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे सारा कुछ सेटिंग्स हमने पहले से कर रखा है ताकि आपको समझने में आसानी होगी। अब यहाँ पे आपका जो सपोर्ट लेवल है वो यहाँ पे सपोर्ट लेवल है और प्राइस आपका ऊपर गया, लेकिन ये जो bullish engulfing candlestick का फॉर्मेशन किया है वो देख सकते हैं सपोर्ट लेवल के करीब ही फॉर्मेशन किया है। लेकिन यहाँ पे हम एंट्री कहाँ पे लेंगे, मैंने आपको बताया था bullish engulfing candle को हम क्लोज होने देंगे। ये कैंडल क्लोज कहाँ पे दिया, यहाँ पे दिया, उसके बाद अगला कैंडल यहाँ पे ओपन हुआ, तो हमारा जो एंट्री बनेगा वो इस लेवल के आसपास एंट्री बनेगा। यानी एंट्री पॉइंट अगर हम फाइंड करें तो लगभग बन रहा है 3440 के करीब, तो हमारा जो एंट्री बन रहा है 3440 के करीब। अब एसएल की अगर हम बात करें तो एसएल हमारा ये बनेगा, क्योंकि उससे पहले हम एसएल रख नहीं सकते हैं, आपका 3315 यानी काफी बिग एसएल बन रहा है, 3315 करीब एसएल बन रहा है। अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस इससे पहले आपका यहाँ पे गया, यहाँ पे आपका एक अच्छा खासा रुका, डिस्ट्रीब्यूशन फेज बना है, फिर प्राइस नीचे आया, मतलब ये लेवल आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है 3500 से लेकर 3540। तो पहला टारगेट प्राइस हमारा यही होगा 3500। तो अगर हम 3500 के टारगेट प्राइस के लिए जाते हैं तो एसएल यहाँ पे हमारा काफ़ी बिग हो जा रहा है और टारगेट प्राइस काफ़ी स्मॉल हो जा रहा है। अगर हम यहाँ पे एसएल की बात करें तो एसएल देख सकते हैं 1315 का, यानी 100 पॉइंट से ज़्यादा का यहाँ पे मेरा एसएल बन रहा है। और टारगेट प्राइस की अगर हम बात कर रहे हैं तो टारगेट प्राइस सिर्फ यहाँ पे हमें जो बनता हुआ दिख रहा है वो पहला 60 और दूसरा अगर हम बात करें तो 100। तो दोनों टारगेट प्राइस को भी अगर हम ऐड कर लें तो स्टॉप लॉस से छोटा ही बन रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा तीसरा पॉइंट है रिस्क रिवॉर्ड, वो यहाँ पे हमारे फेवर में नहीं दिख रहा है। उससे पहले अगर हम बात करें एंट्री का, क्योंकि यहाँ पे जो दूसरा पॉइंट हमने बताया था कि एंट्री भी हमारा कहाँ होना चाहिए, एंट्री भी हमारा नियर सपोर्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा एंट्री भी कहाँ बन रहा है, सपोर्ट लेवल यहाँ पे हमारा है और एंट्री इससे काफी ऊपर बन रहा है, मतलब एंट्री भी सपोर्ट से दूर बन रहा है। तो ये तीसरा पॉइंट तो सेटिस्फाई नहीं कर रहा, साथ ही साथ दूसरा पॉइंट भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा, जिसके कारण से हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो खराब हुआ। तो यहाँ पे हम इसके बेसिस पे TRADE नहीं करेंगे, और इसके बेसिस पे अगर आप TRADE नहीं करेंगे तो क्या होगा, जो लॉसेज हो सकता है उस लॉसेस को आप यहाँ पे अवॉइड कर रहे हैं, और लॉसेस अवॉइड करने का मतलब है कि आप अपने TRADE का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर रहे हैं। तो आपको समझ में आ गया कि कब हमें BULLIsh ENGULFING candle को देख के TRADE करना है और कब हमें TRADE नहीं करना है। यहाँ पे और एग्जांपल हम देखते हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट हमें और क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देखिए ये जो लेवल है, ये लेवल आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, और यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं अदानी पोर्ट्स के फोर आवर के चार्ट में बात कर रहे हैं। यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में बात कर रहे हैं, तो जो भी टाइम फ्रेम आप यूज करते हैं उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है और यहाँ पे देखिए प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला। जैसे ही प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला, रेजिस्टेंस किसमें कन्वर्ट हो गया, आपका सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया, मतलब ये हमारे लिए सपोर्ट लेवल बन गया। अब सपोर्ट लेवल के पास ही यहाँ पे हमें रेड कैंडल देखने को मिल रहा है, लेकिन प्राइस नीचे नहीं जा रहा। मतलब क्या है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो कमजोर दिख रहे हैं। अब सेलर्स कमजोर दिख रहे हैं, उसके बाद क्या फॉर्म हुआ, उसके बाद आपका BULLIsh ENGULFING candle का यहाँ पे हमें फॉर्मेशन देखने को मिला। तो यहाँ पे सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर हो रहा। यहाँ पे बायर्स ने क्या किया, रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया, उसके बाद सेलर्स थोड़े से मार्केट में एंट्री किए, लेकिन सेलर्स यहाँ पे कमजोर थे। उसके बाद क्या हुआ, वापस से बायर्स मार्केट को टेक ओवर किया bullish engulfing candlestick pattern form करके। और ये सारा काम कहाँ पे हो रहा, ये सारा काम हो रहा आपका सपोर्ट के करीब। तो यहाँ पे हम इस BULLIsh ENGULFING CANDLESTICK पे ट्रस्ट करते हुए इसके बेसिस पे TRADE इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे एक क्लोजिंग दी, अगला कैंडल आपका ओपन इसके करीब हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे किस तरफ, बाई साइड की तरफ। यहाँ पे हमारा एंट्री हो जाएगा, इसको हम क्लियर कर देते हैं। यहाँ पे हमारा एंट्री हो जाएगा बाई साइड की तरफ। एसएल की बात करें तो ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्रीवियस स्विंग हाई को अपना आप टारगेट प्राइस ले सकते हैं, यानी तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए आप यहाँ पे ऊपर भी निकल सकते हैं। और ये जो स्टॉक है आपका अदानी पोर्ट्स है, ऑल टाइम हाई के करीब है, तो यहाँ पे बेहतर होगा कि आप क्रूशियल लेवल जैसे यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं वो एंट्री हमारा बन रहा है 870 के करीब। तो सबसे पहला टारगेट प्राइस होगा आपका 900, 920, 940, 950, 970, इस तरीके से आप यहाँ पे ग्रेजुअल टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। हर एक 20 पॉइंट के मूव पे अपना स्टॉप लॉस भी आप ट्रेल करते हुए ऊपर चल सकते हैं। यहाँ से आप मैक्सिमम प्रॉफिट डिराइव कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टॉप लॉस भी हमारा काफ़ी छोटा सा बन रहा है और टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा काफ़ी बिग बन जाएगा। तो इस तरीके से आप bullish engulfing candlestick के बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। कब? अगर ये सपोर्ट के करीब बनता है और यहाँ पे हमें एंट्री भी सपोर्ट के नज़दीक मिलता है और रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में रहता है, तो यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं। वहीं यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं और ये एग्जांपल है आपका कोल इंडिया के डेली चार्ट पे। तो यहाँ पे हमने सिस्टमेटिक तरीके से 15 मिनट के टाइम फ्रेम से शुरुआत किया और डेली चार्ट पे लास्ट एग्जांपल ले रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया, फिर प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया, फिर प्राइस आपका ऊपर गया, दोबारा से रेजिस्टेंस के करीब आया, फिर प्राइस आपका नीचे आया और यहाँ पे लगातार सेलर्स हावी थे मार्केट में। और यहाँ पे भी जो कैंडल का साइज है थोड़ा सा छोटा हुआ है, यानी सेलर्स पूरे तरीके से एग्जॉस्ट नहीं हुए, लेकिन सेलर्स थोड़े से यहाँ पे कमजोर हुए हैं, लेकिन उतना ज़्यादा कमजोर नहीं हुए जितना हमें चाहिए था, लेकिन फिर भी कमजोर हुए। चलिए इस पे भी काम हम चला लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका जबरदस्त क्या फॉर्म किया है, bullish engulfing candle का फॉर्मेशन किया है। लेकिन क्या यहाँ पे कोई सपोर्ट लेवल है? सपोर्ट लेवल की अगर हम बात करें तो ये जो लेवल है ये हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है और ये जो फॉर्म हुआ है ये सपोर्ट लेवल से काफी ऊपर फॉर्म हुआ है। तो पहला जो कंडीशन है कि bullish engulfing कहाँ पे फॉर्म होना चाहिए था, सपोर्ट के करीब, ये पहले कंडीशंस को ही सेटिस्फाई नहीं किया। तो इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप इसके बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करोगे तो क्या होगा, एसएल हिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे और फिर आप आसानी से TRAP में फंस सकते हो। और ये सारा जो कंटेंट है ये जनरली आपको कोई नहीं बताता, क्योंकि ये कंटेंट रियल मार्केट में आपको हेल्प करता है कि कब हमें कौन से पैटर्न के बेसिस पे ट्रेड लेना और कौन से पैटर्न के बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना है। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको इस तरह के टेक्निकल एनालिसिस को और सीखना है, डिटेल से सीखना है, तो उसके ऊपर हमने कोर्स बना रखा है जहां पे आपको सारा कुछ बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक बताया जाएगा। और वो कोर्स करने के बाद आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर यहाँ पे काम कर सकते हैं, आप अपना ट्रेडिंग डिसीजंस खुद से ले सकते हैं, किसी और की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए आप हमारा मोबाइल ऐप equity2Commodity को जरूर डाउनलोड कर लीजिए, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो डाउनलोड करने के बाद आप हमारा कोर्स देख सकते हैं, वहाँ पे आपको टेक्निकल एनालिसिस के अलावा कैंडलस्टिक के बारे में भी कोर्स मिल जाएगा, चार्ट पैटर्न के बारे में कोर्स मिल जाएगा, आपको स्टॉक मार्केट का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक का कोर्स मिल जाएगा, साथ ही साथ फ्यूचर ऑप्शंस का भी कोर्स मिल जाएगा। सारा कोर्स हमने इस तरीके से डिजाइन किया कि आपको सारा कुछ बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाए और उन सब के बेसिस पे हमने ट्रेडिंग स्ट्रेटजी भी आपको कई सारे बताए हैं, तो पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएगा। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर देखिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं।
सो, उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे डिस्कस किया है ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा और अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो कि कब हमें कौन से bullish engulfing candlestick के बेसिस पे TRADE करना है और कौन से bullish engulfing candlestick pattern के बेसिस पे TRADE नहीं करना है। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।